नमस्कार। ये दो अलग अलग विषय थे, एक दिल्ली का विषय था, एक मुंबई का विषय था, और दोनों ट्रेनों को एक साथ जोड़कर एक साथ जाने वाली हैं। तो मेरा जो विषय था वो आ, कुछ स्मारकों को लेकर था, जो सांस्कृतिक स्मारकों के संरक्षण में कैसे डिजिटल मीडिया पर हम अच्छे से काम कर सकते हैं। सुबह के सत्र में माननीय हितानंद जी ने डिजिटल के साथ फिजिकल होने की बात की, तो मैं एक ऐसी कहानी बहुत संक्षेप में आपके सामने सुनाऊंगा जिसमें मैं खुद काम कर रहा हूं फिजिकली, और ये पांचवा साल है, और वो एक ऐसे स्मारक की कहानी है जो हम सबको जानना चाहिए। और अभी पिछले सत्र में माननीय मुरलीधर राव जी ने जो मध्य प्रदेश की चमकदार सांस्कृतिक विरासत के बारे में रेखांकित किया है, ये एक ऐसे ही कस्बे की कहानी है जो भोपाल से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर है, उदयपुर उसका नाम है। ये राजस्थान का उदयपुर नहीं है, ये मध्य प्रदेश का उदयपुर है। और राजा भोज जिसके, जिनके बारे में हम सब जानते हैं कि भोपाल शहर उनका बसाया हुआ है, वो जिस परमार डायनेस्टी में दसवीं पीढ़ी में थे, उसमें बारहवीं जनरेशन में उदयादित्य नाम के एक राजा हुए हैं, और ये उदयपुर का नाम उन्हीं के नाम से है। ये एक ऐसा एक हेरिटेज टाउन है जिसमें पिछले छह आठ सौ साल के इस्लामिक इन्वेजन में जो पूरे देश में उथल पुथल और तमाम कत्लेआम और हमले हुए हैं, इन सब के बावजूद बड़ी मात्रा में सुरक्षित बचा रह गया एक ऐसा कस्बा है जहां एक ग्यारहवीं सदी का बना हुआ बहुत शानदार मंदिर है, और वो इस इलाके का एकमात्र मंदिर है जो अपनी पूरी ऊंचाई में शिखर से लेके भूमि तक बचा रह गया है। इस इलाके के सारे मंदिर टूटे हुए हैं और वो किसी भूकंप में नहीं टूटे हुए हैं। मैंने पांच वर्ष पहले 25 साल मीडिया में बिताने के बाद जब लेखन के लिए एक अवकाश लिया, तो मैंने एक मासिक परिक्रमा, एक मंथली हेरिटेज वॉक यहां शुरू की उदयपुर की। हर महीने में जाता हूं और किसी ना किसी आप जैसे जो विषय के गुणवान लोग हैं उनके साथ जाके घूमता हूं। इस दौरान कुछ ऐसी चीजें वहां सामने आई हैं जो हम सबको जानना चाहिए। हमने वहां एक महल पर, उदयपुर में एक पुराने महल का परिसर है जो खंडहरों में पड़ा हुआ था, ना वो राज्य का स्मारक था ना वो केंद्र का स्मारक था, और वो लावारिस पड़ा हुआ था। उस पर किसी महाशय ने एक साइन बोर्ड चिपकाया, उस पर लिखा था उदयपुर पैलेस खसरा नंबर 822 निजी संपत्ति। अब 1100 साल पुराने महल का परिसर वो साफ दिख रहा है कि वो आज किसी की निजी संपत्ति कैसे हो सकता है? तो चलते हुए मैं एक इतिहासकार स्वर्गीय डॉक्टर सुरेश मिश्र के साथ उस दिन गया था 2 जनवरी 2021 को। वो तीन फोटोग्राफ मोबाइल से हमने लिए। अब यहाँ से सोशल मीडिया की एक सकारात्मक शक्ति की कहानी शुरू हुई। मैंने उसके तीन फोटोग्राफ लिए, जिसमें वो साइन बोर्ड है, एक दरवाजा है जो पुरानी दीवार को तोड़कर सीमेंट और लोहे से बना दिया गया है, और वो बुर्ज हैं, लगभग चार बीघा के कैंपस, कवर्ड कैंपस था ये पहले राजा उदयादित्य का। ये तीन फोटोग्राफ हमने लिए। शाम को जब मैंने उसको बड़ी स्क्रीन पे देखा तो मैंने माननीय प्रधानमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री और तत्कालीन माननीय केंद्रीय पर्यटन मंत्री को ट्वीट किया, एक छोटा सा ट्वीट तीन सेंटेंस में। उसमें मैंने लिखा कि एक हज़ार वर्ष पुराना महल आज किसी की निजी संपत्ति कैसे हो सकता है, किंतु है। जिला विदिशा, उदयपुर, और ये तीनों पिक्चर। वो एक मैंने प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया ट्विटर का। फिर मैंने अपने फेसबुक पेज पर, मुझे कुछ लोग पढ़ लेते हैं, तो मैंने एक हज़ार शब्दों में एक पोस्ट लिखी और उसका शीर्षक था उदयपुर पैलेस खसरा नंबर 822 निजी संपत्ति। ये उसका शीर्षक था। ये मैंने दूसरा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया। मैंने व्हाट्सएप पर अपने कुछ एडिटर दोस्त हैं मेरे दिल्ली, इंदौर, भोपाल में, कुछ पत्रकार मित्र हैं, यहाँ भी बैठे हुए हैं, तो मैंने उनको वो व्हाट्सएप पर कुल 20-25 लोगों को उसकी लिंक प्रेषित की। ये मैंने तीसरा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल किया। इन तीन प्लेटफॉर्म के इस्तेमाल के बाद तथाकथित मुख्य धारा के मीडिया में यह मुद्दा आया। कुछ अखबारों ने वो पोस्ट ज्यों की त्यों छापी। विदिशा ज़िले में बैठे हुए कुछ जागरूक पत्रकारों की नजर में गया और उन्होंने हमारी हेरिटेज वॉक को प्रकाशित किया। अब जो कहानी शुरू होती है वो बिल्कुल अकल्पनीय है। यहाँ जब हम बैठकर बात कर रहे हैं तो माफ करना, मैं एक बात और आपसे कहना चाहूँगा कि जब कोई सरकार सरकार में हो तो उसके बारे में तत्काल किसी निष्कर्ष पे मत जाइए, थोड़ा सा इंतजार करिए, थोड़ा अवलोकन करिए, विश्लेषण करिए। 20 साल यहाँ पर डिजिटल हिंदुत्व है सत्ता में, और ये 20 साल बाद की कहानी बता रहा हूँ मैं आपको। वो जिसका कब्जा था वो कोई काजी परिवार था। पता यह चला कि वहाँ मदरसा चलता है। उदयपुर के उदयादित्य के महल पर नाजायज कब्जे में एक मदरसा संचालित, ये कहानी पता चली। उसके बाद जब वहाँ प्रशासन सक्रिय हुआ, उसको पिछले डेढ़ वर्षों में महल को कब्जा मुक्त कराया गया है। पिछले डेढ़ वर्ष में उसको राज्य संरक्षित स्मारक घोषित कराया गया है और अभी उसके जीर्णोद्धार की तैयारी चल रही है। इस इस प्रयास के दौरान ये वो मंदिर है जो पूरी ऊंचाई में बचा रह गया है, इस इलाके का एकमात्र मंदिर है। मैं आप सबको आमंत्रित करता हूं कि कभी मेरे साथ एक दिन एक दिन दीजिए और हम सब घूमेंगे वहां चलकर। यह मंदिर एक छह फीट की सकरी गली के अंदर बंद था और दोनों तरफ हिंदू और मुस्लिम लगभग 8000 की आबादी में वहां 20-30 परसेंट मुस्लिम भी हैं, उनकी भी दुकानें थीं और वो तीन तीन सौ साल पत्थर के बने हुए पुराने स्ट्रक्चर थे। अभी हमने बनारस की गलियों को साफ होते हुए देखा एक कॉरिडोर में। ये छह फीट की दम घोंटू गली के अंदर ये हीरे जैसा स्मारक ग्यारहवीं सदी का, ग्यारह दस सौ अस्सी का इंस्क्रिप्शन है ये मंदिर पर कि ये मंदिर बनके दस सौ अस्सी में तैयार हुआ। आज हम 18 मार्च को यहां बैठे हुए हैं। अगर उसको आप इंग्लिश कैलेंडर में कन्वर्ट करेंगे उस तिथि को तो 30 मार्च 1080 की डेटिंग है वो। अभी 30 मार्च को 943 साल उस मंदिर के पूरे होंगे इस जगह के। तो वो जो 30 जो छह फीट की सकरी गली के अंदर दम घोटू वो मंदिर बंद था, फिर जब वहां ये मंथली हेरिटेज वॉक का जो असर हुआ वो 30 फीट चौड़े एक रास्ते में बदल गई है और उसमें सबने हटाए अपने अपने मकान और दुकान। इसमें सरकार का एक पैसा क्षतिपूर्ति में नहीं गया, कोई विवाद नहीं हुआ, किसी प्रकार का कोई कम्युनल टेंशन नहीं हुआ, कोई हमारी समिति नहीं है, कोई एनजीओ नहीं है, कोई नेता नहीं है, कोई नेतागिरी नहीं है। लेकिन अभी कैग की रिपोर्ट दो हफ्ते पहले आई है, उसमें आप जरा पूरे देश के स्मारकों की जो दुर्दशा है और जो पूरे राज्यों के जो पुरातत्व विभाग हैं, ये बौद्धिक और वित्तीय रूप से दिवालिया हैं। मैं बहुत जिम्मेदारी से यह बात कर रहा हूं, पांच साल से यहां काम कर रहा हूं। बौद्धिक रूप से दिवालिया हैं, वित्तीय रूप से दिवालिया हैं। एक छोटा सा उदाहरण मैं टर्की का दूंगा आपको, जो 100 प्रतिशत एक इस्लामी देश है। 2004 में वहां एक रेलवे की टनल प्रोजेक्ट पर काम चल रहा था मारमरे की खाड़ी में। छिहत्तर किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन के लिए एक टनल बननी थी पानी के 50 मीटर नीचे जाकर। जब उस टनल का काम चल रहा था तो कुछ ऐसी चीजें टर्की के उन सिविल इंजीनियर्स के सामने आई जिन्होंने पूरी दुनिया का ध्यान आने वाले पांच साल बाद खींचा। जब वो नीचे गए तो पता चला कि वहां कई सारे पैंतीस हजार आर्टिकल्स वहां खुदाई में निकाले गए और उनमें मानव की हड्डियां, घोड़ों की हड्डियां, पुराने जहाजों के अवशेष। जब उसकी ड्रोन से फोटोग्राफी की गई तो 10 फुटबॉल के मैदान के बराबर उस जगह पर लकड़ी के निकले हुए अजीब से स्ट्रक्चर दिखाई पड़े जिनकी सीक्वेंस ध्यान देने वाली थी। उसमें कनाडा के भूगर्भ शास्त्रियों से लेकर इस्तांबुल म्यूजियम के डायरेक्टर तक जुड़े। फिर वो काम था रेलवे का, सिविल इंजीनियरिंग का, लेकिन उन्होंने दुनिया की आधुनिकतम तकनीक का इस्तेमाल करके उस जमीन के अंदर झांक कर देखा कि वो क्या था। वो टेंथ सेंचुरी का एक शानदार हार्बर निकला, पूरा पोर्ट प्लेस निकला, दस फुटबॉल के मैदान के बराबर वो जहाज। और पाया यह गया कि छठवीं सदी में आई हुई किसी सुनामी और भूकंप के कारण यह पूरा पोर्ट तबाह हुआ। फिर उन्होंने उसका जो डिजिटल मैपिंग की और पूरी दुनिया को बताया कि इस्लाम के अंधड़ों में पूरी तरह से धर्मांतरित होने के पहले हमारी मूल पहचान क्या थी छठवीं सातवीं सदी में। वो बेजेंटाइन साम्राज्य का एक शानदार व्यावसायिक पूरा कारोबारी शहर था, जिसके पोर्ट दस फुटबॉल के मैदान के बराबर का पोर्ट उन्होंने निकाल के खड़ा किया। लेकिन जिस भारत में दस हजार साल की संस्कृति के स्मारक गांव-गांव में टूटे फूटे पड़े हुए हैं, उस जगह पर पुरातत्व के विभाग, चाहे वो केंद्र के हों, चाहे राज्य के हों, चाहे दिल्ली के हों या मध्य प्रदेश के हों, वो बौद्धिक और वित्तीय रूप से दिवालिया हैं अभी भी। उनके पास में स्टाफ नहीं है, पैसा नहीं है, जो पैसा आता है वो खर्च करने की अकल नहीं है उनके पास। ये बड़ा दुखद पहलू है 20 साल बाद मध्य प्रदेश में। तो इस तरफ हमें ध्यान देने की जरूरत है। एक अंतिम उदाहरण मैं दूंगा। 1834 में एक मैकेनिकल इंजीनियर 23 साल की उम्र में ब्रिटिश गवर्नमेंट की नौकरी के लिए यहां आया था भारत। 23 साल का युवा, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री थी और नौकरी फौज में थी। उसका नाम था अलेक्जेंडर कनिंघम। अलेक्जेंडर कनिंघम उस अखंड भारत में जो अफगानिस्तान से म्यांमार तक एक था, उसके ट्रांसफर कहां से कहां होते थे? वो लद्दाख से पंजाब ट्रांसफर होता था, म्यांमार से लद्दाख से पंजाब, ये उसका ट्रांसफर होता था जब ट्रेन और बसें और एयर, एरोप्लेन कुछ भी नहीं थे 1834 में। उसने 40-45 साल तक उसने फौज की सेवाएं की। फौज की सेवाओं में रहते हुए उसने जो आर्कियोलॉजी में भारत को काम किया है वो अद्भुत है। और ऐसे कम से कम 15 ब्रिटिश युवाओं की सूची मेरे पास है। जब मैं उनके अवदान को पढ़ता हूं तो मुझे लगता है कि मेरे ऋषि, मेरे ऋषि कहीं उधर जाके इन युवाओं के रूप में जन्मे और भारत आए और उन्होंने हमें बताया कि भारत क्या है। इस व्यक्ति ने 45 वर्ष की आयु में जब ये फौज से रिटायर हुआ तो लॉर्ड केनिंग को इसने एक पत्र लिखा और ये इसने आर्कियोलॉजी में गजब का काम किया था। ये सांची और विदिशा आया। ये सांची आया तो सांची के स्तूपों के पैनल्स पर इसने 230 इंस्क्रिप्शन पाली में खोजे, चार चार शब्दों के, चार चार शब्दों के। और भिलसा टॉप नाम की एक किताब लिखी उसने। वो सारनाथ के जो राष्ट्रीय चिन्ह हमारा है, ये सारे खोज करने में उसका योगदान है। पूरी संस्कृति के अवशेषों को ये किसने अवशेषों में, स्मारकों में बदल दिया? ये जीवंत संस्कृति को। वो मथुरा के स्तूपों में गया, वो सारनाथ के स्तूपों में गया, वो सांची और भरहुत के स्तूपों में गया और ढाई हजार साल पुराने वैभवशाली भारत का चित्र हमारे सामने रखा। वो फौज की नौकरी में था, उसकी पढ़ाई मैकेनिकल इंजीनियरिंग की थी, ना वो भारत का पैदा हुआ था, ना भारत की संस्कृति के बारे में कुछ जानता था। और जब वो सेवानिवृत्त हुआ फौज से, तो लॉर्ड कैनिंग को उसने एक चिट्ठी लिखी। उसने ये लिखा कि भारत में हम रूल करते हैं, हम यहाँ के शासक हैं, तो हमारी कुछ ड्यूटी भी यहाँ के प्रति है। ये एक बहुत पुरानी सभ्यता वाला देश है और मैंने अपनी लद्दाख से पंजाब तक की सेवाओं में मैंने यहाँ हजारों सालों के स्मारक ऐसे बर्बाद होते हुए पड़े देखे हैं। तो हमारी कुछ ड्यूटी इन स्मारकों के प्रति, इस देश की सभ्यता और संस्कृति के प्रति भी है और वो हमें निभानी चाहिए। लेकिन इनके संरक्षण की जिम्मेदारी हमारी नहीं है। वो जानता था कि अगर वो संरक्षण की बात करेगा तो ये खर्चीला मामला होगा और वित्त विभाग में जाके फाइल अटकेगी। तो उसने कहा कि हमें बचाने की कोई जरूरत नहीं है, हम इनका संरक्षण तो कर सकते हैं, हमारा काम लेकिन ये नहीं है, लेकिन एक सर्वे तो हमें करना चाहिए, ये सस्ता काम है, एक सर्वे करना चाहिए। और उसने लंदन में बैठे हुए अपने मित्रों के माध्यम से ब्रिटिश सरकार पर यह प्रेशर बनाया कि उसका ये फाइल क्लियर हो। तो सर्वे की फाइल क्लियर हुई। आप ये जानकर हैरान होंगे, कुछ मित्रों को पता होगा कि जो केंद्र सरकार का जो पुरातत्व विभाग है उसको आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहते हैं। इसमें ये जो सर्वे लगा हुआ है ये उसका आइडिया था कि केवल सर्वे करना है और कुछ नहीं करना है, कम पैसे का काम है, करना चाहिए। 1861 में ब्रिटिश सरकार ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के रूप में एक प्लेटफॉर्म उसको दिया, पहला डायरेक्टर जनरल उसको बनाया और पहला डायरेक्टर जनरल बनने के बाद वो दिल्ली के लुटियंस में किसी शानदार बंगले के अंदर बैठा नहीं अपनी पोजीशन एंजॉय करने के लिए, वो फिर भारत में भटका और उसने फिर भारत की तमाम आर्कियोलॉजी को खोज के बाहर निकाला। उसने अपने जीवन काल में जितना किया है भारत के पुरातत्व के लिए, आजादी के अमृत काल तक आते आते जितनी भी सरकारें हुई हैं, 50 साल उनकी, 8 साल हमारी, बीच में खिचड़ी, सब जो जितनी खिचड़ियां पकी हैं किसी ने उतना नहीं किया। वो अकेला अलेक्जेंडर कनिंघम तराजू के पलड़े पर भारी है। वो ना भारतीय है, ना संस्कृति की उसको कोई बड़ी बड़ी बातें आती थी, ना कोई वो किसी तरह के उसको चुनाव लड़ने थे। एक दूसरा और उदाहरण मैं दूंगा, अभी कपिल जी को हम सुनेंगे, बाकी वक्ता बैठे हैं। एक जेम्स फर्ग्यूसन, जेम्स फर्ग्यूसन एक कारोबारी आदमी था, कलकत्ता में अपनी फर्म में काम करने आया और उसकी फर्म डूब गई, उसकी फैमिली फर्म जो थी वो डूब गई, दिवालिया हो गई। अब वो खाली बैठा। उसी समय नील की खेती की दुनिया में नील की काफी मांग थी, तो भारत में नील की खेती को काफी ब्रिटिशर्स जो है वो प्रमोट कर रहे थे, उसको प्रोत्साहित कर रहे थे।
फर्ग्यूसन की फैमिली फर्म नील की खेती के कारोबार में गई और उसने अगले दस सालों में इतना पैसा कमाया जितनी कि वो सोचकर भी नहीं आया था। स्कॉटलैंड का था वो, इतना सोचकर नहीं आया था कि मैं इतना पैसा बना लूंगा, इतना पैसा कमाया। इतना पैसा कमाने के बाद कोई भी भारतीय अगली छलांग लगाता है, वो टिकट के चक्कर में पड़ता है, फिर मुझे अब यहां से टिकट चाहिए या वहां से चाहिए, ठीक है, और अपने और परिवार वालों को इधर से सेट कर दूं, उधर से सेट कर दूं, फिर पचास और कारोबार कैसे फैला दूं। लेकिन जेम्स फर्ग्यूसन खड़ा हुआ ठिठक कर कि अब मुझे जितनी कल्पना के परे था उतना पैसा मैं कमा चुका हूं, तो अब मेरे जीवन की दिशा क्या होनी चाहिए। वो खड़ा हो गया, उसने कारोबार अपना दूसरों को दिया और उसके बाद वो भारत के टेम्पल आर्किटेक्चर को पढ़ने के लिए पूरे देश में अगले दस साल घूमा, जब कैमरे नहीं थे, और उसने तीन हजार केव टेम्पल, तीन हजार उसने लगभग भारत के प्राचीन मंदिरों और महलों और गुफा मंदिरों की उसने पूरा अध्ययन किया, पेंसिल से उनके डिजाइन बनाए, रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन के जर्नल्स में उनको छपवाया और पहली बार पश्चिम के दुनिया के लोगों को यह पता चला कि भारत का टेम्पल आर्किटेक्चर क्या है, किसने किया यह काम। आज मैं डेढ़ सौ साल बाद उसके किसी कब्र में लेटने के, अगर मैं उस जेम्स फर्ग्यूसन नाम के व्यक्ति को याद कर रहा हूं तो मैं केवल उसके नील की खेती में कितना उसने कमा लिया इसकी वजह से नहीं कर रहा हूं, उसकी फैमिली फर्म में उसने कितनी कारोबारी सफलता या असफलताएं हासिल की इसकी वजह से नहीं कर रहा हूं। उसने जो तीन हजार भारत के टेम्पल आर्किटेक्चर पे काम किया है, अद्वितीय काम किया है उसने। वो भारतीय नहीं था, उसका भारतीय संस्कृति से कोई लेना देना नहीं था, उसको कोई बड़ी बड़ी बातें नहीं आती थी, उसको कहीं चुनाव नहीं लड़ने थे, कुछ नहीं करना था उसको। लेकिन हम हम जो अपने रक्त में भारत के ऋषियों का गोत्र में अनुभव करते हैं खुद को, हम क्या कर रहे हैं और हम सत्ता में आने के लिए क्या कर रहे हैं और सत्ता में आने के बाद क्या कर रहे हैं? क्या ये बातें ये बातें केवल बातें हैं? क्या किसी का ध्यान नहीं जाता कि मैं कहता हूं कि सत्तर वर्ष पहले जब भारत स्वतंत्र हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में आजादी का अमृत काल हमने मनाया, तो जो सबसे पावरफुल, सबसे आर्थिक और तकनीकी रूप से संपन्न, सुसंपन्न अगर कोई एक विभाग होना था तो वो पुरातत्व और संस्कृति का विभाग होना था। गांव-गांव में बिखरे हुए पड़े हैं। मैंने अभी एक आइडिया शेयर किया है कि मध्य प्रदेश सरकार, आप सब डिजिटल मीडिया के योद्धा हैं, मैं आप सबसे ये बात बांटना चाहता हूं कि मध्य प्रदेश पहला ऐसा राज्य बनना चाहिए जो आर्कियोलॉजिकल मास्टर प्लान लेकर आए अपने ऐसे बिखरे हुए विरासत का। उदयपुर से शुरुआत करे वो आर्कियोलॉजिकल मास्टर प्लान बनाइए तो सही, कागज पर तो कुछ डॉक्यूमेंटेशन कीजिए। अभी तक उदयपुर की मासिक परिक्रमा का मेरा ये पांचवा साल है। इसके दो बड़े एनक्रोचमेंट हमने वहां सभी सामूहिक रूप से हटवाए हैं। एक लोकल हमारी हेरिटेज टीम बनी है, हमारा कोई लेटर हेड नहीं है, कोई नेता नहीं है, कोई नेतागिरी नहीं है। दो बड़े डॉक्यूमेंट उस पर बने हैं। इंटेक की टीम को जब हम वहां लेकर गए, उन्होंने वहां एक महीने रुककर अपने विशेषज्ञों के साथ में, और उन्होंने एक पूरा डॉक्यूमेंटेशन किया है, पौने तीन सौ पेज का, all page colour, the architectural splendour of Udaipur. और एक ये मेरी केस स्टडी जो मैंने बात अभी बहुत संक्षेप में की है, जागता हुआ कस्बा, ये दो डॉक्यूमेंटेड डॉक्यूमेंटेशन पहले हैं। इन 75 वर्षों में उदयपुर पर कुछ लिखा गया, ये पहले दो दस्तावेज हैं, दो बड़े अतिक्रमण हैं, और हम अभी आ, शासन का इंतजार कर रहे हैं वहां पर कि एक करवट वो भी ले। बहुत बहुत धन्यवाद।